प्यारे बच्चों, आप सभी का कोष्टी वायलाजी बिंक्स चैनल में मैं राकिस कोष्टी हर्दिक श्वागत करता हूँ सबसे पहले मैं आप सभी से छमाचा हूँगा जो मेरे वीडियो को रेगुलर देख रहे हैं उने स्टुडेंट से किनी कारणों से मैं अपने वीडियो अपलोट नहीं कर पाया उसके लिए मैं बारवार पुना करवद च्छमा चाहता हूँ आज का ये वीडियो क्लाश 12 के लिए इन्पॉर्टेंट माध्मिक सिक्चा मंडल मद्यपदेश घोपाल द्वारा जो प्रकासित प्रश्ण पत्र जो अपलोड हुआ है उसके लिए उसमें मैं हल सहत आपको समझाने का प्रियास कर रहा हूँ सबसे पहले सही जोडियां जो है जैसे लीडिंग सैल्स लीडिंग सैल्स का संबन्द टेस्टेस से रहता है और जो टेस्टेस है वो हूँमन का मता मेल का मैन रिप्रोडक्टर आरगन होता है अब इससे टेस्टोस्टिरोन हॉर्मोंस रिलीज होता है, इसके बाद एक्रोसोम, एक्रोसोम का निर्मान गॉल्जी बाडी द्वारा होता है, ये एक्रोसोम मेल गैमीट अर्थात स्पर्म का जो हेड का पॉइंटेड वाला भाग रहता है, उसे हम एक्रोसोम वाला भाग कहत तो इसका निर्मान गॉल्जी वाडी द्वारा होता है, कॉर्पस लिूटियम इससे प्रोजेस्टरॉन हॉर्मोंस रिलीज होता है, मीनोपास का संबंद रजो निब्रती से होता है, अर्थात महिलों में किन्ही में 45 और किन्ही में 50 वस के बाद में उनका पीरियट्स आना बं हो जाते हैं, उसी घटना को हम रजो निब्रती कहते हैं, इसके बाद शुक्र जनन न लिका है, अर्था जिनका संबंद सर्टोली सेल्स से रहता है, इसके बाद है माल्थस, माल्थस ने जनसंख्या पर निबंद लिखा, अर्थात माल्थस ने जनसंख्या का सिध्धान भी दिया, बैसेक्टोमी, जनसंख्या नियंत्रण की पुर्षों में अपनाई जाने वाली एक पद्धती है, जिसमें उनकी वाश डिफ्रेंस, यानि सुक्र स्पर्म को ले जाने वाली जो नलिका रहती है, उसको कट कर दिया जाता है, ट्यूबेक्टोमी का संबन महिला नस्वं एमनियोसेंटेसिस, ये इसके द्वारा लिंग निर्धारन का भी पता लगाया जाता है, बैसे तो एमनियोसेंटेसिस है, भ्रूणी विकास में होने वाली उपापचाई क्रियाओं से संबंधत विकार, या उसका विकास किस तरह से हो रहा है, उसमें किसी प्रकार की भवि होने लगा निर्धारण में इसके बाद आता है अपून प्रभाविता अब मेंडल ने मतर के पौधे पर जो आनुगास की संबंधित जो कारी किये थे तो उन्होंने कुछ नियम प्रतिपादित किये थे उनमें से एक है अपून प्रभाविता का नियम यह रिलेटेड है गु हेटेरोसोम अर्था सेक्स क्रोमोसोम जिसमें जो वाइक क्रोमोसोम रहता है वह नरपन का निर्धारण करता है अर्था तो उसका जो संबंध रहता है लिंग निर्धारण सेक्स डिटर्मिनेशन से रहता है कलर ब्लाइंडनेस यानि वरनांधता यह लिंग से लगन रोग ह है यह है एक आनुवानसिक रोग है जो पीड़ी दरपीड़ी संचरित होता जाता है इसके बाद है 44XX धन double XY आर्था ये एक सिंड्रोम है यहाँ पर 44XX जो दिये हैं ये को निरधारत करते हैं यानि उनको दरसाते हैं और डवल X जो दिया है वह लिंक गुलसूत्रों का निरधारत करता जो फिमेले जाते हैं लेकिन यहाँ पर एक वाई एक्ष्ट्रा है अर्थात ऐसी महिलाओं में क्या पुरुस का एक गुलसूत ज्याद़ पाया जाता है जिसस महिलाओं में पुरु उसके कैरेक्टर्स उत्पन हो जाते हैं उससे हम किलीने फिल्टर्स सिंड्रोम कहते हैं इसके बाद है बिसमयुगमिजी अर्था जिसमें जो जीन प्रारूप रहते हैं वो अलग अलग रहते हैं यदि यहाँ पर कैपिटल्टी या कैपिट दौनों इस small t है अर्थात ये भी समयुगमिजी है अर्था जीन प्रारूप याने जीनो टाइपस इसके बाद आता है वनसा गती का आणविक सिद्धान्त उसके अंतर गत केंद्रिय सिद्धान्त केंद्रिय सिद्धान्त ये दिया था है HFC क्रिक द्वारा ओपिरान अउधारना जैकोब और मोनोड द्वारा प्रती पादित की प्रस्तुत की गई न्यूकलिक एसिड न्यूकलिस अंतर केंद्रिक है याने DNA याने दी आक्सी राइबो नूकलिक एसे वैसे न्यूकलिक जो एसिड रहते है वो तू टाइपस के रहते RNA और DNA RNA का full form होता ribonucleic acid DNA का full form है deoxyribonucleic acid अब RNA polymerase RNA polymerase एक enzyme है इसका संबंध होता है transcription से अर्थाथ DNA से यदि हम messenger RNA का निर्माल करते हैं तो वो प्रिक्रिया के दौरान होता है जिसे हम अनुलेखने याने transcription कहते हैं और यदि messenger RNA से protein synthesis होता है तो उसे हम translation कहते हैं अनुलवादन कहते हैं DNA fingerprinting इसको discovered किया था Alec Jeffrey ने DNA fingerprinting एक ऐसी तकनीकी है जिसमें हम बलातकारियों या अपराधियों की पहचान करते हैं इसके बाद आता है अध्यासाथ जो की विकास है अध्यासाथ विकास जिसको बिलोपित कर दिया गया है कोरोना महमारी को देखते हैं कुछ कोर्सिस साथा कम किये गए थी बूड़ द्वारा इसके बाद है अध्या आत का है माना रोग माना स्वास्थ एवम रोग अब एड्स एड्स वास्ताव में एक बीमारी नहीं है बैलकि कई बीमारीयों का समू है एड्स एक्वार्ड इम्मिनो डीफिस डेफिसियंसी सिंड्रोम इसका फुल फॉर्म इसका संबन एस्टिडी अर्था सेक्सूल ट्रॉंस्मीटर डिसीज याने लेंगिक योन संचरित रोग इसके बाद है प्रतीजयविक याने एंटिवायोटिक्स एंटिवायोटिक्स की खोज अलेकजेंडर फॉलैमिंग ने की एंटिवायोटिक्स क्या है कुछ सूक्ष में जीवों से विसेस प्रकार की दوाएं निर्मित की जाती है जो अनने जीवों की फेरान ये है विशानु रोधी प्रोटीन यानि एंटिवाइरल प्रोटीन एंथ्रेक्स एक जीवान जिसका उपियोग वायो वार में किया गया यानि जयव युद्ध में किया गया इसके बाद टीवी यानि इसका फुल फॉर्म है ट्यूवर कुलोसिस अर्था चैरोग इसक ब्रद्धी की कारी नीत इसको भिलोपित कर दिया गया अब अध्यार दसके अंतरगत मानाव कल्याण एबम सूक्ष जीव यानि ऐसे सूक्ष जीव जिनका संबंद मानाव कल्याण से है मानाव द्वारा उत्पादित विभिन पदार्थों से जैसे बिटामिन्स बिटामिन को उत्पन करने वाले यानि बिटामन उत्पादक तो यह है यिष्ट यूनि शेलुलर होती है इसके बाद एंटिवायोटिक उत्पादक क्या है पैनिसीलियम नोटेटम पैनिसीलियम नोटेटम एक कवक है जिससे पैनिसलीन नामक एक एंटिवायोटिक उत्पन की जाती है ये हार्मोंस उत्पादक यानि जिवरेला फ्यूजी कोराई एंजैम उत्पादक है एसपरजिलस एसपरजिलस भी फंगस के अंतरगत आती है पिगमेंट्स उत्पादक यानि वरनक उत्पादक है मोनेसकस अगला है अध्या है जैप्रोध्यूक्री की सिध्धान्त एवं प्रक्रम यानि निफ जीन्स निफ जीन्स का संबन नाइटोजन इस्थ्री कारक जीव से है फिर विलमट विलमट ने क्या किया डॉली यानि सबसे पहले भेड का क्लोन तैयार किया डॉली मॉली पॉली ये भेड के क्लोन्स है क्लोन किसे कहते हैं एक जीव की हू बहू दूसरी प्रती हो ना ये क्लोन कहलाता है जो आकार आकरती में एक दूसरी बिलकु समान रहते हैं उन्हें क्लोन कहा जाता है इसके बाद ligase enzyme DNA खंडों को आपस में जोडने के लिए ligase enzyme का उपयोग किया जाता है फिर PBR 322 ये cloning vector है याने cloning समवाहक है gel electrophoresis ethidium bromide gel electrophoresis एक ऐसी बिद्धी है जिसमें DNA के खंडों को उनके आकार आकरती के अनुशार अलग-अलग आगों विभक्त किया जाता है इसके बाद next अध्या है जिया प्रोधु की एबम उसके उपयोग तो antibiotics antibiotics का समवन S-vox man से है humulin क्या है मानाव द्वारा निर्मेट एक insulin hormones है biopiracy का संबंध याने जेव दस्शूता जेव अनुएबम जीन की चोरी करना interferon antiviral proteins इसके बाद next है जीव एबम समिष्टिया याने जल क्रमक अनुक्रमाण का संबंध होता है जील से लेक से अपरदन याने प्रारम भिकाल आक्रमाण याने आस्थापन चरम सीम चरम अवस्था याने क्लाइमेक्स यान इस्थरी करन और सिपेरस का है बढ़ अनूब लाश्ट अध्या है पारितन याने इको सिष्टम 10% जो उर्जा का 10% ला है वह इनर्जी फिलो से संबंद है याने उर्जा के परवाह से संबंद है अब कुछ सेर चीता सांप बगएरा ये हैं तिर्टियक याने थर्ड थर्ड कंजूमर्स याने जो की कॉर्णी बोरस रहत की अवस्था आती है और इस पाइरोगारा एक एलगी है जो फाइटो प्लैंक्टॉंस के अंतरगाती आज के इस वीडियो में इतना ही थैंक यू